नवीन जी, लेकिन ऐसा लग रहा था सरकार बनने के बाद उमर अब्दुल्ला के बयान आए, प्रधानमंत्री से मुलाकात हुई, उन्होंने कहा हम तो केंद्र सरकार के साथ मिलजुल कर काम करेंगे, हम जानते हैं जम्मू कश्मीर में काम करना है तो केंद्र सरकार के समर्थन के बिना, सहयोग के बिना काम हो नहीं सकता। फिर अचानक से हम देखते हैं 370 पे मारपीट होने लग जाती है।
विशाल जी, उमर अब्दुल्ला, फारूक अब्दुल्ला और वहाँ के जितने भी नेशनल कॉन्फ्रेंस के नेता हों या कांग्रेस के नेता हों, इन सबको भली भांति पता है कि राज्य के अधिकार क्षेत्र के बाहर का मामला है। आप प्रस्ताव पारित करके आगे भेज भी देंगे, अनुमोदित कर देंगे, उसका कोई औचित्य नहीं बनता है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ ये होती है कि राजनीति में हमेशा राजनीतिक दल और उनके नेता अपना हानि और लाभ का कैलकुलेशन करते हैं। इन्होंने चूंकि अपने चुनावी घोषणा पत्र में वादा किया था कि हम 370 को पुनर्स्थापित करेंगे, उसको रिस्टोर कराएंगे, तो
तो कांग्रेस कैसे फंस गई इसमें? कांग्रेस ने तो वादा भी नहीं किया था।
नहीं, कांग्रेस का कोई वादा नहीं था। कांग्रेस के साथ ऐसा होता है कि जब एक दल के साथ आप समर्थन में हैं तो निश्चित तौर पर उसके साथ आपको खड़ा होना पड़ेगा।
नहीं, कांग्रेस कह रही थी हम तो एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बनाएंगे, वो तो सरकार में शामिल नहीं हुए।
बिल्कुल, वो बिल्कुल सरकार में शामिल नहीं हुए, लेकिन जो एजेंडा नेशनल कॉन्फ्रेंस का चला, उनके साथ बहुमत में विधायक हैं, तो उसके साथ कंफ्यूज नहीं, कांग्रेस को उसके साथ जाना ही था।
कंफ्यूज है कांग्रेस लग रहा।
अगर नहीं जाते हैं तो अल्टीमेटली आपके अंदर एक दरार बन जाती।
तो राहुल गांधी तो नहीं कहते हम 370 वापस लाएंगे,
राहुल गांधी कभी नहीं कहेंगे कि हम 370 वापस लाएंगे। देखिए ऐसा नहीं, नहीं, द्विवेदी जी कहेंगे अलग विषय है, मैं आपको बता दूं, मेरा
लेकिन द्विवेदी जी कहेंगे। नहीं, ऐसे कैसे हो सकता है कि
मैं उसको
नहीं, मेरा जो है मैं अपना नहीं नहीं मैं सुनील
द्विवेदी जी नहीं, प्रवक्ता उनके कहेंगे और नहीं नहीं नहीं, नहीं नवीन जी।
मौका मिलना चाहिए जब।
जी, सुनील जी मैं एनालिसिस अपना बताऊंगा।
जी।
देखिए ऐसा होता है, पहली चीज तो ये समझने की जरूरत है कि 370 क्या है और 35 ए क्या है। 35 ए वहां के नागरिकों को, जो स्थायी नागरिक हैं, उनको अधिकार प्रदान करती है। प्रश्न इस बात का आता है कि जिसका वादा करते हुए भारतीय जनता पार्टी सत्ता में आई और आज जम्मू क्षेत्र में जो विस्थापित मूल श्रीनगर और कश्मीर घाटी के निवासी हैं, आज वो विस्थापित कश्मीरी पंडित जम्मू में शरण लिए हैं, दिल्ली में लिए हैं, देश के अन्य राज्यों में लिए हैं। उनके लिए किसी पार्टी ने, चाहे वो भारतीय जनता पार्टी रही हो, चाहे वो नेशनल कॉन्फ्रेंस हो या नहीं, अब आप जब 370 हटाई तो एक मंशा ये होती है कि भाई जो विशेष राज्य का दर्जा था उसको हटा दिया, अब सभी राज्य समान है।
तो 370 की वापसी से वो आ जाएंगे क्या वापस?
भारत की जो 170 कानून लागू वहां नहीं होते थे वो सारे के सारे वहां लागू हो रहे।
ठीक।
ठीक है, इससे ये हुआ कि भाई जो मूलतः कश्मीरी था, मूलतः कश्मीरी कौन था, ये परिभाषा बहुत इतिहास में जाने की जरूरत है। वहां मूल लोग कौन थे?
नहीं, पर 370 वापस आ जाएगी क्या ये जो मारपीट कर रहे हैं?
पंडित राजा नहीं, देखिए मारपीट पे मैं आता हूं।
मैं ये कह रहा हूं
राजा हरि सिंह का वहां राज था, कश्मीरी पंडित वहां पहले से स्थापित थे, उनको विस्थापित किया गया। उन्नीस सौ नवासी में जब विश्वनाथ प्रताप सिंह की भाजपा के समर्थन से सरकार थी, उस समय ये तमाशे हुए हैं और उसी समय राम जन्मभूमि आंदोलन चल रहा था। उसके बाद ये कश्मीरी पंडित जो वहां से हटा दिए गए, आज तक केवल उनको जुमले मिले हैं, वादे मिले हैं, विस्थापन नहीं मिला है।
तो नहीं आई ना बीजेपी सत्ता में जम्मू कश्मीर में।
अब नहीं आई, इसीलिए नहीं, एक चीज मैं और एक चीज एक चीज और कहूंगा, जो विधानसभा में आज तमाशा हुआ, मैं एक चीज मानता हूं कि विरोध किसने किया है?
ठीक आप कह रहे हैं नहीं पसंद आया लोगों को तो नहीं आई सत्ता में। हाँ,
भारतीय जनता पार्टी के उनतीस विधायकों ने किया।
हम्म।
आपको भली भांति पता है कि आप कितने भी प्रस्ताव अपनी विधानसभा में पारित कर लें, ये अधिकार क्षेत्र केंद्र का है और राष्ट्रपति का है। यहां आपकी विधानसभा की कोई अहमियत नहीं है, कितने ही प्रस्ताव आप पारित कर लीजिए। तो भारतीय जनता पार्टी के विधायकों को हंगामा करने की जरूरत क्या थी?